एक बात को आप लोग बेहतर तरीके से समझिए कि राजनीतिक पार्टियां, आप समझिए कि लोगों की लाशों पर भी रोटियां, अपनी जो भी वोट बैंक की रोटियां होती हैं, सेंकने से कभी नहीं चूकती है। आप सभी लोग जान रहे हैं कि कितनी बड़ी आपदा है, फिर भी आप देख रहे हैं कि एक दूसरे की रंजिश, एक दूसरे से दुश्मनी की कोई कमी नहीं रख रहे हैं। आप देख रहे हैं कि एक सरकार दूसरे के oxygen cylinder रोक रही है तो दूसरा किसी और तरह से टिप्पणी कर रहा है। इस तरह से आप देख रहे हैं कि मिलजुल कर काम करने की अभी एक तरह से ज़रूरत है। वो आप समझ सकते हैं कि क्या व्यवस्था बनाई हुई है। आप सभी लोग देख भी रहे हैं कि कुछ दिनों से आपका उच्च न्यायालय हो या फिर दिल्ली हाई कोर्ट हो, काफ़ी कुछ कह चुका है, काफ़ी फटकार लगा चुका है। लेकिन मुझे लगता है कि एक कहावत अच्छी है कि कुत्ते की पूंछ फुंगैया में डाली और जब निकाली तो वो टेढ़ी की टेढ़ी निकली। यही मुझे लगता है कि आजकल हमारे नेताओं का भी हाल यही हो चुका है कि आप समझिए बार बार सुप्रीम कोर्ट हो या फिर आपका हाई कोर्ट हो, फटकार लगाने के बाद भी ये राजनीतिक पार्टियां, ये नेता सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। आप देख रहे हैं कि हर राज्य में लगभग आपकी oxygen से, कोरोना से ज़्यादा oxygen से डेथ हो रही है, लोग मारे जा रहे हैं। हॉस्पिटल की क्या व्यवस्था है जग जाहिर है, दुनिया देख रही है, एक तरह से तमाशा लगा के रखा हुआ है। आज आपका दिल्ली उच्च न्यायालय ने कहा, क्या कहा है उसे भी आप लोग देख लीजिए। यानी कि शनिवार को आज ही सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली उच्च न्यायालय ने कहा है कि अगर केंद्र, राज्य या फिर स्थानीय प्रशासन को कोई अधिकारी oxygen की आपूर्ति में अड़चन पैदा कर रहा है तो हम उसे व्यक्ति को लटका देंगे। इतनी आप सख्ती से बात कर, मतलब आप समझ रहे हैं कि न्यायालय कितना सख्त रवैया रख रहा है, फिर भी आप देख रहे हैं कि सुधरने का ये नाम ही नहीं ले रहे। क्योंकि आप समझिए कि आज का जो भी आने वाले समय में इतिहास लिखा जाएगा तो आप समझ सकते हैं कि देखिए सब पर गालियां पड़ेंगी। तो सुप्रीम कोर्ट भी इस बात को जानता है और उच्च न्यायालय फिर चाहे आपका हाई कोर्ट हो वो भी जानता है कि हमारे नाम पर भी एक तरह से धब्बा लगेगा। इसलिए अब देख रहे हैं कि सक्रिय हुआ है कुछ आपका सुप्रीम कोर्ट हो या फिर हाई कोर्ट हो, तो उसने इतनी खतरनाक टिप्पणी की हुई है। अभी भी अगर ना सुधरें तो आप समझ सकते हैं कि इनके लिए आम लोगों की जान की कीमत कुछ भी नहीं है नेताओं के लिए। ठीक है कि अगर किसी व्यक्ति ने टैंकर रोका, oxygen की आपूर्ति में बाधा डाली, तो उस व्यक्ति को लटका देंगे। यानी कि तगड़ी एक तरह से आप पनिशमेंट या आप कह सकते हैं सजा दी जाएगी। न्याय न्यायमूर्ति विपिन सांघी और न्यायमूर्ति रेखा पल्ली की पीठ की ओर से महाराजा अग्रसेन अस्पताल की एक याचिका पर सुनवाई के दौरान ऐसा कहा गया है। और अस्पताल ने गंभीर रूप से बीमार कोविड मरीजों के लिए oxygen की कमी को लेकर उच्च न्यायालय का रोक किया है। और एक बात आप लोगों को और बताऊं आप देखिए, इंटरनेशनल मीडिया ने कहा है कि हमारे यहाँ के जो पॉलिटिशियन हैं, जो नेता हैं, इस कोरोना महामारी की दूसरी लहर के लिए वही जिम्मेदार हैं। उनकी गलतियाँ एक तरह से जनता भुगत रही है, ठीक है। और अदालत ने दिल्ली सरकार से कहा है कि वह बताए कि कौन oxygen की आपूर्ति को बाधित कर रहा है। और पीठ ने यह भी कहा, यह भी कहा है कि हम उस व्यक्ति को लटका देंगे, हम किसी को नहीं बख्शेंगे। कोर्ट ने कोर्ट ने दिल्ली सरकार से कहा है कि वह स्थानीय प्रशासन के ऐसे अधिकारियों के बारे में केंद्र को भी बताए ताकि उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकें। और उच्च न्यायालय ने केंद्र से भी सवाल किया है कि दिल्ली के लिए आवंटित प्रतिदिन 480 मैट्रिक टन oxygen उसे कम मिलेगी। आप समझिए कि आधे, आप सोचिए कि 100% मान लीजिए कि जरूरत है, उनमें से आप समझिए कि 50% भी आपूर्ति नहीं हो पा रही है, यानी कि 50% भी oxygen नहीं दी जा पा रही है, और चाहिए कितनी, 100%। या ये हाल बना हुआ है और लगभग हर जगह बना हुआ है, किसी भी स्टेट में आप जाकर, या आप लोग देख भी रहे होंगे न्यूज। और अदालत ने कहा है कि आपने केंद्र ने हमें 21 अप्रैल को आश्वस्त किया था कि दिल्ली में प्रतिदिन 480 मैट्रिक टन oxygen पहुंचेगी, हमें बताएँ कि यह कब आएगी। और दिल्ली सरकार अदालत को सूचित किया है कि उसे पिछले कुछ दिनों से रोजाना सिर्फ 380 मैट्रिक टन oxygen ही मिल रही है। शुक्रवार को उसे करीब 300 मैट्रिक टन oxygen मिली थी। इसके बाद अदालत, अदालत ने केंद्र से सवाल भी किया है कि कब आखिर ये आपूर्ति होगी। आप समझिए कि मतलब आम आदमी की ज़िंदगी कितनी सस्ती है। आप समझ सकते हैं कि किसान हो फिर चाहे हमारे जवान हो, ये पॉलिटिशियन यानी कि राजनीतिक पार्टियाँ अपनी रोटी सेंकने की कोई कसर नहीं छोड़ती हैं। कभी ये किसान की एक तरह से लाशों पर रोटियाँ सेंकती हैं, कभी हमारे जवानों की लाशों पर रोटियाँ सेंकती हैं। इनका हाल कितने गिर सकते हैं नेता हमारे देश के, आप समझ सकते हैं बेहतर। यही टिप्पणी की हुई थी, मुझे लगा कि और अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा हुआ है। अगर हॉस्पिटल से आप दूरी बनी हुई है तो कम से कम घर रहिए, सुरक्षित रहिए, परिवार की भी सुरक्षा रखिए, क्योंकि आपका कितना भी खास हो कोई भी नेता, कोई आपके लिए मदद के लिए हाथ नहीं बढ़ाएगा, ठीक है। और आप हॉस्पिटलों की स्थिति जान भी रहे हैं क्या स्थिति बनी हुई है। तो मैं तो कहता हूँ कि नौबत ही ना आए हॉस्पिटल जाने की, उससे पहले ही आप लोग सभी सुरक्षित व्यवस्थाएँ अपनी कर लीजिए, ठीक है।